तो दोस्तों Xiaomi, मुझे Xiaomi बहुत ही ज़्यादा इनोवेटिव ब्रांड लगता है। वैसे तो इनोवेशन सैमसंग भी करता है, एप्पल भी करता है, पर Xiaomi की सबसे अच्छी बात यह है कि वो इनोवेशन को बजट कैटेगरी में लेकर के आते हैं ताकि मासेस तक ये प्रोडक्ट पहुंच सके और वो लोग इनोवेशन को बिल्कुल अच्छे से एक्सपीरियंस कर सकें। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे कंपनीज ऐसे हैं जिन्होंने अपना अपना smart glasses बनाया है, चाहे वो स्नैपचैट के ग्लासेस हो या फिर Facebook के AR glasses हो या गूगल के लेंसेज हो। लेकिन यहाँ पे Xiaomi आज एक स्मार्ट ग्लास को शोकेस किया है जो कि दिखने में बहुत ही ज़्यादा कूल लगता है, लेकिन साथ ही साथ उसकी जो फंक्शनैलिटी है वो बहुत ही हटकर और बहुत ही कमाल की है। तो चलिए इस वीडियो में इसी के बारे में बातें कर लेते हैं। लेकिन सबसे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई सब्सक्राइब कर लो अभी कभी जा करके, वरना ऐसे ऐसे वीडियोस को आप मिस कर जाओगे। तो गाइस सबसे पहले ये जो स्मार्ट ग्लास है अभी सिर्फ और सिर्फ कंसेप्ट है, यानी कि इसका प्रोटोटाइप बन चुका है, लेकिन दोस्तों इसे बिल्कुल भी प्रोडक्शन में लाने का अभी कोई प्लान नहीं है, कोई आइडिया नहीं है कब तक ये आएगा, कब तक सेल होगा, इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है। लेकिन ये जो कंसेप्ट है दोस्तों ऑलरेडी बहुत ही फिनिश्ड प्रोडक्ट लग रहा है। तो आखिर इसका काम क्या है? तो जो Xiaomi इस स्मार्ट ग्लास को लाए हैं उनका कहना यह है कि फ्यूचर में ऐसा हो सकता है कि आपका जो स्मार्टफोन है वो पूरी तरह से रिप्लेस हो जाए एक स्मार्ट ग्लास से। वैसे दोस्तों फ्यूचर को अभी से देखना बहुत ही ज्यादा मुश्किल बात है क्योंकि बहुत ही सारे लिमिटेशंस आ जाते हैं एक स्मार्ट ग्लास के साथ में, वो लिमिटेशंस कैसे हटेंगे पता नहीं। बट अगर Xiaomi ऐसा क्लेम कर रहा है तो इसका मतलब ये है कि जी हाँ, उनका पूरा इरादा है कि इस स्मार्ट ग्लास को मार्केट में उतारा जाए एंड एक इंडिपेंडेंट ग्लास की तरह उतारा जाए जिसका स्मार्टफोन से कनेक्टिविटी का कोई लेना देना ना हो, यानी कि बिल्कुल ही वो फोन की तरह काम करे जिसमें हर एक काम आप कर सके। तो जी हाँ, इसीलिए इसमें बहुत सारे ऐसे फीचर्स दिए गए हैं जो कि बिल्कुल यूनिक है। जैसे कि सबसे पहले आपको इसमें एक डिस्प्ले मिल जाता है जो कि बिल्कुल ही छोटा सा डिस्प्ले है, यानी कि अगर आप एक चावल के दाने को देखेंगे तो उससे भी छोटा डिस्प्ले इसमें दिया गया है 0.13 इंचेस का। एंड ये जो डिस्प्ले है यह एक माइक्रो एलईडी के टेक्नोलॉजी से बनाया गया है। अब आपने एमोलेड यूज किया होगा दोस्तों, उसमें छोटे छोटे पिक्सल्स इंडिविजुअली काम करते हैं, उसी तरह से माइक्रो एलईडी भी दोस्तों छोटे छोटे पिक्सल्स में काम करते हैं, लेकिन उनकी एलईडी की साइजेस जो है वो बहुत ही ज्यादा छोटी होती है। इस वजह से बहुत ही ज्यादा डेंसर सेट ऑफ एलईडी बन सकता है, जिसकी वजह से ज्यादा ब्राइटनेस और ज्यादा कलर्स वगैरह शो किए जा सकते हैं बिल्कुल छोटे से डिस्प्ले में ही। तो वो जो 0.13 इंचेस की डिस्प्ले है लगभग दोस्तों 2 मिलियन निट्स तक के ब्राइटनेस को शो कर सकता है। पर घबराइए नहीं, उतना हाई ब्राइटनेस आपकी आंखों को डायरेक्टली नहीं लगेगी, क्योंकि वो सिर्फ इस केस में दिया गया है कि अगर आप धूप में पहन करके जाएं उन ग्लासेस को तो आपका जो डिस्प्ले है वो साफ साफ दिखे, क्योंकि दोस्तों धूप की रोशनी आपके ग्लासेस को, क्योंकि वो ट्रांसपेरेंट ग्लास होगी तो आसानी से पेनिट्रेट कर सकती है। तो उससे बचाने के लिए दोस्तों इतना ज्यादा हाई ब्राइटनेस दिया गया है ताकि धूप में आप इजिली देख सके। अब ऐसा नहीं है कि वो जो छोटा सा दोस्तों डिस्प्ले दिया गया है वो बिल्कुल आपको देखने में छोटा ही लगेगा, ऐसा नहीं है दोस्तों। वो जो छोटा सा डिस्प्ले है क्योंकि वो आपकी आंखों के नजदीक रहेगा एंड उसमें ब्लरीनेस कुछ ऐसी सेट की गई रहेगी कि आप उसे देखोगे तो ऐसा फील होगा जैसे 55-60 इंच के टीवी को देख रहे हो, यानी कि उतना बड़ा आपको डिस्प्ले महसूस होगा। तो भले ही वो डिस्प्ले छोटा है बट उसका एक्सपीरियंस आपके सामने बहुत ही ज्यादा बड़ा रहेगा। तो ये काफी ज्यादा जबरदस्त बात है। लेकिन Xiaomi ने इस स्मार्ट ग्लास को फुल फ्लेज स्मार्टफोन का कोई रिप्लेसमेंट तो नहीं बनाया है। बेसिकली इसे चार काम के लिए लाया गया है जो इसका पर्पस है। सबसे पहला दोस्तों कॉलिंग, यानी कि कॉलिंग पे ये रिस्पॉन्ड कर सके।
उसके बाद जो दूसरा है वो है कैमरा, फोटोज वगैरह खींच सके। तीसरा है दोस्तों नेविगेशन, यानी कि आपको डायरेक्शन शो कर सके। एंड चौथा है दोस्तों इसका वो है वेविंग, यानी कि आप उसके डिस्प्ले में कुछ चीज़ों को देख सके। एंड ये जो चार पर्पस है इससे ये अच्छी तरह से बिल्कुल ही अचीव करता है। यानी कि अगर कोई भी कॉल वगैरह आता है तो आप अपने स्मार्ट ग्लास से इसे पिक कर सके या एंड कर सके, या फिर अगर आप कोई मैप पे सेट किए हुए कि मुझे डायरेक्शन बताओ तो वो आपकी आंखों में ही एरो की मदद से डायरेक्शन बता सके एंड आपको गाइड कर सके कि आपको जाना किधर है। या फिर अगर दोस्तों आप किसी का पिक्चर लेना चाहते हो तो 5 मेगापिक्सल का कैमरा भी दिया गया है, तो आप इजीली फोटो ले सकते हो। या फिर उस कैमरा की मदद से आप किसी भी टेक्स्ट को ट्रांसलेशन वगैरह कर सकते हो ऑन द गो आपकी आंखों में, जिससे आपकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगी अगर आप बहुत ही अलग-अलग रीजन से लोगों से मिलते हो। उसके अलावा दोस्तों इसमें आपको वाईफाई, ब्लूटूथ और भी बहुत सारे अलग-अलग किस्म के सेंसर वगैरह दिए गए हैं, जिससे ये जो स्मार्ट ग्लास है अच्छे से काम कर सके। एंड अभी इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन एक बहुत ही अच्छी फैक्टर ये है कि ये जो स्मार्ट ग्लास है सिर्फ और सिर्फ 51 ग्राम्स का है, यानी कि 50 ग्राम के आसपास का दोस्तों इसका वेट है, जिसकी वजह से बहुत सारे आपने देखा होगा smart glasses वो बहुत ही ज़्यादा भारी होते हैं, पहनने में उतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होते हैं, but this one is really going to be comfortable क्योंकि वेट जो है वो बहुत ही कम है। मतलब आपका जो स्मार्टफोन का जो अभी वेट होगा उससे 4 गुना कम इसका वेट है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। हालांकि इससे भी कम मैं एक्सपेक्ट करता हूं आने वाले फ्यूचर में, बट अभी के लिए इट्स ट्रेमेंडस। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया ना कि बहुत ही ज़्यादा इसमें ब्राइटनेस दी गई है 2 मिलियन निट्स की, लेकिन फिर भी ऐसा हो सकता है कि बहुत ही ज़्यादा जो है सनलाइट की रेज आपकी आंखों में चली जाए, जिसकी वजह से आपको जो धूप वगैरह देखने में बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो, तो उससे बचाने के लिए यहाँ पे ऑप्टिकल वेव गाइड का भी इस्तेमाल किया गया है। ये एक बिल्कुल ही नई टेक्नोलॉजी है जिसकी मदद से अगर कोई भी लाइट इंटर करती है ग्लासेस के थ्रू तो वो 180 डिग्री यानी कि जिस रास्ते से आया उसी रास्ते से वापस रिफ्लेक्ट कर जाती है। सो ये एक बहुत ही सही चीज़ मुझे लगी है, इससे आपकी आंखें भी सेफ रहेंगी एंड आप लॉन्गर देर तक इसका इस्तेमाल भी कर सकोगे इन ग्लासेस का। सो दोस्तों ओवरऑल ये जो smart glasses है इनके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी तो अवेलेबल नहीं है, बट इतना कहूंगा कि जो इन्होंने कंसेप्ट शो किया है, जो इस वीडियो में इन्होंने शो किया है दोस्तों, ओवरऑल बहुत ही कमाल का देखने में लग रहा है। एंड सच में ये लोग शायद साबित कर सकते हैं कि जी हाँ smart glasses is the future, but मुझे ऐसा तो नहीं लगता। एंड मेरी क्या ओपिनियन है उसके बारे में फिर हम लोग कभी फ्यूचर में बात कर लेंगे कि smart glasses फ्यूचर है या स्मार्ट लेंसेज फ्यूचर है या फिर मोबाइल ही आपके फ्यूचर है, उन सब के बारे में हम लोग एक वीडियो लेकर के आएंगे, डिस्कशन करेंगे। लेकिन दोस्तों अभी के लिए अगर ये स्मार्ट ग्लास एक बजट प्राइस में आ जाता है, एक अच्छे प्राइस में आ जाता है जिससे ज़्यादा से ज़्यादा मासेस इसका जो एक्सपीरियंस कर सके, so it will be really an awesome thing. लेकिन अभी के लिए कोई भी पता नहीं है कि ये सेल होगा नहीं होगा, या इस कंसेप्ट को थोड़ा और अपग्रेड करके बाद में इसका कोई स्मार्ट ग्लास ये लोग लाएंगे। तब तक के लिए दोस्तों आज के वीडियो में शुक्रिया। अगर ये वीडियो पसंद नहीं तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारे वीडियो लाइक कीजिएगा। मैं रोजाना आप लोगों के लिए ऐसी अच्छे अच्छे टेक्नोलॉजी वाले वीडियोस लेकर के आता रहूँगा। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।